गाइस किया आप लोगों ने कभी यह सोचा है कि जब भी AC चलता है तो उसमें से लगाता है थोड़ा-thोड़ा पानी निकलता रहता है आखिर यह पानी क्यों निकलता है AC में से, उसका सिंपल सा रीजन है humidity मतलब कि moisture यानि कि जो water vapors air में present होते हैं उसी की बजहा से AC में से पानी निकलता रहता है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो AC होता है वो room में present जितना भी moisture होता है उसको अपनी और खीच लेता है और उसको condense करके पानी में convert कर देता है इसलिए उसमें से लगातार पानी निकलता रहता है